नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों वीडियो महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार हम अपने slab में जो बेंटअप बार देते हैं, जिसको crank bar भी बोल सकते हैं दोस्तों, उसकी क्या ज़रूरत है, साथ ही साथ दोस्तों किस तरह से दिया जाता है, one way slab two way slab क्या होता है, मतलब कि छत को किस तरह से मजबूत करते हैं, टोटली जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तों वन वे और टू वे slab क्या होता है। दोस्तों आपको बीम से बीम की जो दूरी है, ये इस घर की मान लीजिए लंबाई है, जो चौड़ाई है बीम से बीम की, बस एक एक पोर्शन को आपको अलग-अलग काउंट करना है, पूरा घर का आपको एक साथ नहीं लेना है। दोस्तों बात कर लेते हैं बीम से जो बीम की दूरी है, ठीक है, लंबाई हो गया और चौड़ाई हो गया। जैसे कि इस पोर्शन को देख सकते हैं दोस्तों, चौड़ाई काफ़ी कम है, लंबाई दुगना से भी ज़्यादा है। तो लंबाई दोस्तों अगर दुगना हो या फिर दुगना से ज़्यादा हो, उस समय आप क्या करेंगे कि वन वे slab देंगे, मतलब कि जो नज़दीक वाला बीम है दोस्तों उसी तरफ दोस्तों सिर्फ और सिर्फ हम crank bar प्रोवाइड करेंगे। लेकिन दोस्तों बात कर लेते हैं इस वाले पोर्शन का, तो आप देख सकते हैं दोस्तों लंबाई और चौड़ाई में दोगुना से कम का फ़र्क है, ठीक है। लंबाई और चौड़ाई को सिंपली दोस्तों भाग देना है। अगर आपका आंसर दो से कम आता है दोस्तों तो उसमें दोनों तरफ से क्रैंक तोड़ेंगे, जिसको हम टू वे slab अपने भाषा में कहते हैं दोस्तों। अब बात कर लेते हैं कि क्रैंक या फिर जो बेंटअप बार होता है उसको प्रोवाइड करने का फ़ायदा क्या होता है। दोस्तों ये जो है वो जो नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट होता है दोस्तों उसको ये कम करता है, साथ ही साथ दोस्तों जो slab के फेलियर के चांसेस है उसको काफ़ी हद तक ये कम कर देता है। लेकिन दोस्तों हर चीज़ को करने का एक तरीका होता है। चलिए मैं आपको नज़दीक लिए चलता हूं और बताता हूं कि आखिरकार जो हम crank bar प्रोवाइड करेंगे दोस्तों, या बेंटअप बार भी इसको बोल सकते हैं चूँकि ये ऊपर की तरफ जा रहा है दोस्तों, तो आखिरकार उसका जो लेंथ होगा वो कितना होना चाहिए। दोस्तों आप देख सकते हैं एल बाई फोर होना चाहिए, यानी कि जो slab की लेंथ है उसको दोस्तों चार से डिवाइड देंगे और वहीं पर दोस्तों crank bar हम इस तरह से प्रोवाइड करेंगे। अगर दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी हाइट कितनी होनी चाहिए, तो आपको दोस्तों क्या करना है कि नीचे का जो कवरिंग देंगे और ऊपर का कवर देंगे दोस्तों, दोनों को माइनस करेंगे और जो आपका बीच का पोर्शन बचेगा दोस्तों वहाँ पे आप crank bar इस तरह से प्रोवाइड कर सकते हैं। दोस्तों इसको देने का एक तरीका होता है, देख सकते हैं दोस्तों ये अल्टरनेट वे में आप देख सकते हैं कि दिया हुआ है, इस वाले सरिया में है तो अगले वाले सरिया देखेंगे बिल्कुल फ्लैट दोस्तों सीधी गई है, उसके बाद वाला सरिया में देखेंगे दोस्तों तो फिर से आपको क्रैंक देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों बात कर लेते हैं तो जो हॉगिंग का प्रॉब्लम होता है दोस्तों उसको रेजिस्ट करने के लिए आप देखेंगे कि यहाँ पे जो फ्लैट वाला सरिया है दोस्तों उसके ऊपर में देखेंगे तो एक टॉप एक्स्ट्रा बार दोस्तों दिया गया है। अब दोस्तों लास्ट में जो भी फ्रेशर इंजीनियर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए बता दूं दोस्तों कि जो भी सपोर्ट पे शियर फोर्स डेवलप होता है दोस्तों उस चीज़ को काउंटर करने के लिए हम बेंटअप बार का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको दोस्तों बेंटअप बार कितना देना है, साथ ही साथ कहां पे देना है, वन वे slab कहाँ पे लगेगा, टू वे slab कहाँ पे लगेगा, साथ ही साथ दोस्तों एल बाई फोर क्या है, किस तरह से कटिंग लेंथ है, आपको दोस्तों लगभग लगभग पूरी जो है वो जानकारी इस वीडियो में मिल चुकी होगी। और किस तरह से दोस्तों यहाँ पे बेंटअप बार के नीचे का सरिया बांधते हैं, आप वीडियो को देख करके दोस्तों उस चीज़ को भी सीख सकते हैं। और लगातार सीखते रहने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर हमारा यह प्रयास आपको सही लग रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों कुछ कमी लग रही होगी वीडियो में तो निश्चिंत होकर के बेहिचक दोस्तों अपने दिल की बात दोस्तों कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। तो फिर मिलता हूं दोस्तों अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।